देखिए सर, ये क्वेश्चन है CSIR-NET-June 2019 का, Part-C का क्वेश्चन है। कहता है let x n be the sequence of positive real number. देखिए पॉजिटिव रियल नंबर की सीक्वेंस है एंड वाई एन दे रखी है x n upon one plus x n, ये वाई एन दिया है। Then which of the following is oblique are true, इनमें से कौन सही होगा आपको बताना है सर। तो देखिएगा, अगर हम बात करें, ये दिया है sequence x n convergent if y n is convergent. Sequence x n convergent होगी, वाई अगर if, if Y N convergent है तो सीक्वेंस एक्स एन कन्वर्जेंट होगी कह रहा है। अगला वाई उसका उल्टा हो गया। अगला कहता है y n is bounded, x n is bounded. तो ये चार ऑप्शन हैं, इनको करते हैं एक एक करके। देखिएगा सॉल्व करने के लिए मैं क्या करता हूँ, अगर मैं इसको पहले सॉल्व करूँ, देखिए वाई एन को, इसको दो तरीके से कर सकता हूँ, पहले इससे कर लेता हूँ। अगर मैं सीक्वेंस एक्स एन ले लेता हूँ sir, sequence x n is equal to n square ले लेता हूँ, तो होगा क्या, वाई एन जब मैं निकालूंगा तो वाई एन कितना होगा, n square upon one plus n square. जब सॉल्व करिएगा इसको तो n square upon n square one plus n square, limit n tends to infinity पे ये जो वैल्यू आएगी वन अपॉन वन प्लस, ये कितना होगा, एन स्क्वायर कॉमन लिया तो वन अपॉन एन स्क्वायर होगा ना, वन अपॉन एन स्क्वायर, ये वन अपॉन एन स्क्वायर की जो वैल्यू आएगी वन आ जाएगी। ये कन्वर्जेंट हो गया, जबकि ये क्या है, सीक्वेंस एक्स एन क्या है आपकी, सीक्वेंस एक्स एन क्या है, डाइवर्जेंट है, तो वाई एन तो कन्वर्जेंट आ गया, तो इसका मतलब ये ऑप्शन तो यहाँ से गलत हो गया। समझ रहे हैं आप मेरी बात को। इसी को मैं एक और तरीके से भी कर सकता हूँ। क्या, अगर मैं बात करूँ इस, ये लिया है मुझे वाई एन कितना दिया है sir, y n is equal to दिया है x n upon one plus x n. जब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो y n into one plus x n is equal to x n. इसको सॉल्व आप करिएगा तो यहाँ से एक्स एन की जो वैल्यू आएगी वो आपको मिलेगी y n upon one minus y n मिलेगी सर। अब इससे दो ऑप्शन क्लियर हो जाएंगे आपके। देखिए पहला ऑप्शन क्या होगा, हमें कहा गया अगर वाई एन कन्वर्जेंट है, अगर मैं सीक्वेंस वाई एन को लेता हूँ एक कांस्टेंट सीक्वेंस वन, मुझे वाई एन के बारे में तो कुछ नहीं कहा गया ना, कुछ भी ले सकते हैं, जबकि x n positive real number की सीक्वेंस है, इतना मुझे पता होना चाहिए। तो सर एक्स एन अगर कांस्टेंट सीक्वेंस ले लिए जाए तो यहाँ से देखिए कांस्टेंट सीक्वेंस मतलब कन्वर्जेंट है, वाई एन कन्वर्जेंट है, तो एक्स एन तो आपका जब आप वाई की वैल्यू वन, यहाँ वाई एन की वैल्यू वन रखेंगे तो वन अपॉन जीरो इन्फिनिटी हो जाएगा, एक्स एन तो डाइवर्जेंट मिल जाएगा ना। तो ये दो तरीके से इस पार्ट को आप कर सकते हैं। ये गलत हो गया, और इसी को गलत, ये हमने गलत किया, इसी तरीके से ये चौथा ऑप्शन देखो, ये if x n is bounded then y n is bounded कह रहा है। ये y sorry x n is bounded if y n is bounded. देखिए वाई एन तो हमने बाउंडेड लिया, कांस्टेंट सीक्वेंस है, बाउंडेड है, लेकिन एक्स एन क्या आ गई, अनबाउंडेड आ गई, तो इसका मतलब ये तो गलत हो गया सर। इसको यहाँ से भी कह सकते हैं, और ऐसा हमने प्रूव भी कर दिया। वो कह रहा था if y n is bounded, यदि वाई एन बाउंडेड हो तो एक्स एन बाउंडेड होगा, तो गलत हो गया, वाई एन बाउंडेड था तो एक्स एन तो आपका अनबाउंडेड मिल गया। ऑप्शन नंबर वन और फोर तो हमने ऐसे डिस्कार्ड कर दिए, वो गलत हो गई सर। अब बात करते हैं हम अगले ऑप्शंस की। तो अगले ऑप्शंस के लिए देखिएगा, एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, अगर मैं इसको सॉल्व कर रहा हूँ, मैं जानता हूँ कि हमें दिया है एक्स एन पॉजिटिव टर्म की सीक्वेंस दे रखी है, तो क्या सर मैं ऐसा लिख सकता हूँ वन प्लस एक्स एन जो होगा बड़ा होगा एक्स एन से? क्यों? क्योंकि एक्स एन पॉजिटिव टर्म का मतलब हुआ वन से स्टार्ट होगा, वन जोड़ेंगे इसमें तो टू फॉर ऑल एन यही आएगा, वन प्लस एक्स एन जो होगा बड़ा होगा एक्स एन से। अगर वन अपॉन कर दें, one upon one plus x n जो होगा सर लेस देन क्या आ जाएगा, लेस देन क्या आ जाएगा, एक्स एन आ जाएगा। अगर हम इसको क्या करेंगे वन अपॉन से, एक मिनट, हाँ इसको ज़रा सा हम ऐसा करते हैं, ऐसा न करके एक काम कर देते हैं, वन प्लस एक्स एन ये लिखते हैं, वन प्लस एक्स एन क्या वन से बड़ा होगा? यस, वैसे भी कर सकते हैं, वन से बड़ा होगा तो one upon one plus x n sir क्या होगा, लेस देन वन होगा। अब अगर मैं दोनों साइड एक्स एन से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, x n upon x n plus one less than x n मिल जाएगा हमें। ठीक है सर, ये कैसे हुआ ये तो आप समझ रहे हैं ना, one plus x n one से बड़ा, क्योंकि पॉजिटिव टर्म की सीरीज दे रखी है, एक्स एन की एक वैल्यू स्टार्ट वन से होगी तो वन प्लस वन टू हो जाएगा, तो स्ट्रिक्टली ग्रेटर देन आ जाएगा ये। अब ये क्या मिला, y n is less than x n मिल गया, y n is less than x n. ये मैं क्यों कर रहा हूँ अभी समझाता हूँ आपको। वाई एन जो मिल गया एक्स एन से छोटा मिल गया सर। अब आप देखिएगा, और तो अगर ऐसा है तो हम जानते हैं कि limit n tends to infinity y n less than होगा limit n tends to infinity, limit n tends to infinity x n, ठीक है, for all natural number n belongs to N, ऐसा होगा, ठीक है, लेस देन होगा, ठीक है, अगर इक्वल आ जाए तो इक्वल भी हो जाएगा ये, ठीक है, यहाँ तो स्ट्रिक्टली है इसलिए हमने ये लिखा। अब सर देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, क्या मैं यहाँ से ये कह दूं अगर if x n sequence x n is bounded, is bounded, bounded का मतलब क्या होता है, किसी एक नेचुरल नंबर से इसकी जो एक्स एन की value less than equal to m होगी ना, किसी सॉरी किसी एक रियल नंबर से सारे टर्म सीक्वेंस के लेस देन एम आएंगे, ठीक है। तो ये लाइन क्या कहती है, इस लाइन से हम ये भी बोल सकते हैं फिर this implies क्या, आ, क्योंकि ये देखिए ये एक्स एन है, एक्स एन अगर बाउंडेड है तो यहाँ से मैंने प्रूव किया था X n Y n less than X n, तो यहाँ से मैं कह पाऊँगा ना कि अगर एक्स एन बाउंडेड है तो Y n is also bounded, also bounded. अगर एक्स एन बाउंडेड है तो वाई एन भी क्या हो जाएगी, बाउंडेड हो जाएगी sir. Option third is correct option, ये यहाँ से आ गया। अब देखते हैं एक ऑप्शन हमारा और बचता है, उसको भी हम डिस्कस कर लेते हैं इसमें। देखिएगा आप, अगला देखिए, अगला पार्ट हमें क्या, क्या करना है, हमें Sequence एक्स एन कन्वर्जेंट दे रखी है। Since sequence X n is convergent, और कन्वर्ज किस पे करती है, एल पे मान लेते हैं हम। Limit n tends to infinity X n converge to is equal to L मान लेता हूँ। तो limit n tends to infinity Y n is equal to क्या आ जाएगा, limit n tends to infinity Y n की वैल्यू कितनी है sir, X n upon one plus X n. अब इस लिमिट को अलग अलग लिखेंगे, वो मैं लिख नहीं रहा हूँ, डायरेक्ट लिख रहा हूँ। हमने इसको एल मान रखा है, L upon one plus L. अब ध्यान दीजिएगा, फिर पॉजिटिव का कॉन्सेप्ट आ गया, तो ये पॉजिटिव पे ही कन्वर्ज करेगी, है ना, पॉजिटिव रियल नंबर की सीक्वेंस है, ठीक है। तो ये L plus one plus L is not equal to zero, अगर ये जीरो हुआ तो ये आपके पास कहानी ख़राब हो जाएगी, वो L equal to minus one होना पड़ेगा, जो कि है नहीं, वो पॉजिटिव पे कन्वर्ज करेगी ना। तो अब देखिए आप limit n tends to infinity, इसका मतलब ये हुआ कि ये जो नंबर आएगा एक फाइनाइट आएगा, मतलब कन्वर्ज करेगी। तो ये वाला ऑप्शन देखिए, if sequence X n is convergent, convergent लिखा नहीं मैंने, अब convergent then sequence Y n is also convergent, sequence Y n भी क्या हो जाएगी, कन्वर्जेंट हो जाएगी। ये क्या था, फोर्थ ऑप्शन तो गलत हो गया था ना, फोर्थ ऑप्शन तो गलत था हमारे पास। तो इसके आंसर कौन कौन से सही हो जाएंगे, एक तो ऑप्शन इसका करेक्ट हुआ सेकंड, और एक ऑप्शन इसका करेक्ट हुआ थर्ड। सेकंड और थर्ड इसके ऑप्शन क्या हो जाएंगे, करेक्ट ऑप्शन हो जाएंगे। और फर्स्ट और फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएंगे इसके, रॉन्ग ऑप्शन हो जाएंगे सर, ठीक है। तो ये लाइन तो यही कह रही थी, आप उसको वैसे भी कर सकते थे, मॉड लेके डायरेक्ट आप एक्स एन को बाउंडेड कह रहे हैं, तो अगर एक्स एन बाउंडेड है तो मॉड लीजिए दोनों साइड, और ये क्वांटिटी देखिए आप वन से छोटी आएगी नहीं आएगी, आप रखते जाइए एक्स एन की एक वैल्यू, दो वैल्यू, तीन वैल्यू, तो ये वन से छोटा होगा। अगर ये वन से छोटा है तो ये बाउंडेड है, एक्स एन ऑलरेडी आपके पास क्या बाउंडेड है, ये लाइन कह रही है ना एक्स एन बाउंडेड है, तो mod of this less than equal to one, तो वाई एन भी क्या हो गया बाउंडेड। और ऐसे भी हम इसको कर सकते हैं। तो सीक्वेंस एक्स एन के बाउंडेड होने पे वाई एन भी क्या हो जाएगी बाउंडेड। और इस ऑप्शन ने हमने वाई एन के बाउंडेड होने पे ऐसा नहीं है कि एक्स एन बाउंडेड हो जाएगी, जिसको हम पहले ही डिस्कार्ड कर चुके हैं, ठीक है।